Hello students, we are live now. Welcome to SIS Online Classes. I am Ankit Bhatt and I am going to continue with chapter number 4, materials, metals and, uh, metals and non-metals. Students, uh, <clears throat> I have to discuss in last class, uh, metals react with acids and base. Okay, so <clears throat> इन दोनों ही ऑब्जर्वेशंस में हमने क्या बताया था कि हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी दोनों ही प्रोसेस में, चाहे बेसेस के हो या एसिड्स के साथ हो। ये एसिड का है और ये बेस का है, सॉरी, ठीक है। आ, हम्म, हाइड्रोजन गैस की तो बात की बात है। एक पॉपिंग साउंड, जब इस बर्निंग मैच स्टिक को, ठीक है, जब ये जो सॉल्यूशंस है इसके पास लेके जाएँगे तो एक पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस होगा। ये पॉपिंग साउंड क्यों प्रोड्यूस हो रहा है? क्योंकि हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है, और हाइड्रोजन गैस जब इवॉल्व होगी तो, अ, जो फ्लेम है वो एक पॉपिंग साउंड पुक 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 की, ठीक है, हंसने वाली बात नहीं है, इस टाइप की एक साउंड प्रोड्यूस होगी because, <clears throat> hydrogen is highly inflammable, ठीक है, हाइड्रोजन एक इनफ्लेमेबल होता है सब gas. Okay, it burns with a pop when the burning match stick is taken near the mouth of the test tube. Okay, so यहाँ पे देखिए एक <clears throat> प्रोसेस जो मैं बताई थी, बेस ऑफ बेस का मेटल के साथ रिएक्शन और एसिड का मेटल्स के साथ रिएक्शन, तो दोनों ही प्रोसेस में पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस होगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। हाइड्रोजन गैस इवॉल्वेशंस के हाइड्रोजन गैस इवॉल्वेशंस का ही जो सबसे बड़ा वो है, इसी की वजह से फ्लेम क्या करता है, पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। हमारा आज का टॉपिक है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। ओके ओके, तो जैसा कि नाम ही से पता चल रहा है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। <clears throat> इसके ऊपर का पार्ट पढ़ने से पहले एक छोटा सा मैं यहाँ से आपको एग्जांपल्स के थ्रू बताता हूँ। पहले अच्छा डिफिनेशन पढ़ लेते हैं। A reaction in which one constituents displaces, जैसे सी यू एस ओ फोर, इसमें टू कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, कॉपर और सल्फेट, ठीक है। So one constituents displaces another constituents and separate. जो इन दोनों में दो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, ये डिस्प्लेस होके फर्स्ट वाले दूसरे के साथ रिएक्शंस करके एक न्यू सब्सटेंस फॉर्म्ड कर दे। जैसे आयरन को कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्शंस कराया और <coughs> Ferric sulphate, iron sulphate formed हो जाए और कॉपर डिस्प्लेस हो जाए, अलग हो जाए, ठीक है। देखिए डिस्प्लेस हो गया, एसओ फोर किसने किसके साथ रिएक्शन कर ली, आयरन के साथ, ओके। अब जैसे दूसरा example M G C U S O four magnesium का कॉपर सल्फेट के साथ कराया तो मैग्नीशियम सल्फेट फॉर्म्ड हुआ और कॉपर डिस्प्लेस हो गया, ओके। सो अब अगर आप, अ, अपना टॉपिक रीड करेंगे तो आपको पूरा पूरा, अ, क्लियर हो जाएगा। A reaction in which one constituents displaces another constituents are separated and separates, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो डिस्प्लेस कर दे दूसरे को, मतलब हटा दे और सेपरेट हो जाए। जैसे सी यू एस ओ फोर ने डिस्प्लेस कर दिया, हटा दिया अपने साथ, और उसका रिएक्शन किसी अदर के साथ हो गया और वो सेपरेट हो गया, अलग हो गया कॉपर, ठीक है। A reaction in which one constituents displaces, इस सी यू एस ओ फोर क्या हो गया, डिस्प्लेस हो गया, हट गया, अनदर कॉन्स्टिट्यूएंट एंड भाई अनदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है, एफ ई, तो उसके साथ डिस्प्लेस हो गया, एंड, सॉरी अनदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है, सी यू और एस ओ फोर, कॉपर का दूसरा कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है, एस ओ फोर, और वो क्या हो जाए, डिस्प्लेस हो जाए एंड सेपरेट्स, और कॉपर क्या हो जाए, सेपरेट्स हो जाए, अपने आप को कर ले, is called a displacement reaction, ठीक है। जितनी भी देखिए रिएक्शंस हैं, चाहे, अ, आयरन के साथ, मैग्नीशियम के साथ, जिंक के साथ, इन तीनों रिएक्शंस को, इन तीनों मेटल्स को अगर कॉपर सल्फेट के साथ हमने रिएक्शंस कराया तो कॉपर क्या हो गया, सेपरेट हो गया, अलग हो गया, और सल्फेट को, एस ओ फोर को डिस्प्लेस कर दिया, जो अनदर सब्सटेंस जो मेटल्स था हमारा उसके साथ रिएक्शन टेक प्लेस उसने कर ली। The decreasing order of reactivity of metals are, ठीक है, स-, ये रिएक्टिविटी मेटल्स का डिक्रीजिंग ऑर्डर है, लिथियम से कम potassium, sodium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, copper, silver and gold. So सबसे highly reactive metals is lithium and lower decreasing, uh, reactive metals is gold. Okay, so ये भी आपको पॉइंट हाईली और लोवेस्ट रिएक्टिव मेटल्स का माइंड में रखना है। ओके, और एग्जांपल्स तो हम आपको बता ही चुके हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और लास्ट में एक लाइन बची है, are less reactive metals which is further down in the reactivity series can not displace, displace a more reactive metal. Okay, और जो <clears throat> ये लेस रिएक्टिव मेटल्स जो होते जाते हैं विच इज फर्दर डाउन, ये जो फर्दर डाउन होते चले जा रहे हैं इन दी रिएक्टिव, uh, रिएक्टिविटी सीरीज, जो रिएक्टिविटी सीरीज ये दी गई है, can not displace a more reactive metals, ठीक है, ये बहुत ही कम re-, uh, displace कर पाते हैं। जैसे, जैसे गोल्ड के साथ कोई और, अ, सपोज दैट कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऐड है, ठीक है, तो उसको डिस्प्लेस कराना क्या होगा, बहुत रेयर होगा, नहीं होगा, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सो एक शायद पीछे कहीं लिखा भी था कहीं पे, कॉपर निकल इवन स्टीम, कहीं री-, रीड किया था, हो सकता है किसी को रीड किया हो, ठीक है। <coughs> ओके, सो जित-, जैसी ही सीरीज, अ, लोअर में चलती चली जाएगी तो इसका जो डिस्प्लेस वाला जो, अ, रिएक्टिविटी मेटल्स हैं, ठीक है, वो भी क्या होता जाएगा, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे लिथियम सबसे हाईली रिएक्टिव मेटल्स हैं, वो सबसे पहले डिस-, डिस्प्लेस करेगा, ठीक है, और गोल्ड नहीं कर सकता है, ठीक है। सो ये अपने माइंड में रखिएगा बात। और 6 मिनट्स से ऊपर का वीडियो हो चुका है, सो बाय, टेक केयर। एक एक टॉपिक करते चलेंगे। और एट्थ वाले स्टूडेंट्स, बेटा बच्चों, क्यों नहीं क्लास अटेंड कर रहे हो, ठीक है, पढ़ते चलिए। स्कूल एक ना एक दिन तो खुलेगा ही, तो क्या सारा कोर्स एक दिन में पढ़ डालोगे? Okay, bye, take care.